Welcome to the world of spycraft, get down! जो एक जेल में कैद है और उसे अपनी खुद की स्टोरी लिखने के लिए कहा जाता है। और ये narrator ही इस series का main character है, जिसे पूरी series में हम captain के नाम से जानते हैं। इसकी स्टोरी Vietnam War के आखरी दिनों में set है, जहां Communist Party supported North Vietnam और America supported South Vietnam के बीच में war हुआ था। और ये स्टोरी उसी war के बीचों बीच एक स्पाई की कहानी दिखाती है, जो एक Communist स्पाई है और वो South Vietnam Army याने एमरिका की साइड में एक मोल बनकर छुपा हुआ है। और वो South Vietnam Army के top level के लोगों के information लेकर North Vietnam को supply करता है। लेकिन South Vietnam के fall के बाद उसे reluctantly South Vietnam के लोगों के साथ ही एमरिका जाना परता है और वहाँ भी उसे एक स्पाई का काम करना परता है। कैप्टेन को अपनी secret identity चुपाने के लिए कुछ बहुती भायानक काम भी करने पड़ते हैं जिससे उसके दिमाग के उपर effect पड़ता है और वो अपने आपको अपने loyalty को question करने लग जाता है। और इसी के साथ इस शो में हम कैप्टेन की दोस्ती की कहानी भी देखते हैं जहां उसका एक दोस्त जिसका नाम है बॉन जो जनरल की आर्मी का एक loyal member है और सारे communist से नफरत करता है। और दूसरा है मन जो कैप्टेन का ही communist handler है और communist party के लिए काम करता है तो कैप्टेन के बचपन के दो दोस्त दो अलग ideology को बिलोंग करते हैं और इस सीरीज में क्या कैप्टेन आखिर तक अपनी secret identity छुपा कर रख पाता है क्या इस revolutionary का मकसद आखिर तक पूरा होता है और कैप अपने देश जिसके लिए उसने इतनी सारी sacrifices की है और इतने भायानक काम किये हैं वहाँ लौट पाता है यह आपको इस limited series में देखना होगा अब series की रिव्यू की बात करते हैं The Sympathizer एक 7 episode spy drama mini series है जिसे South Korean director Park Chun Ok ने direct किया है और यह series एक Pulitzer Prize winning novel के उपर based है तो यह series मुझे बह after effects को दिखाए गया है जहां कुछ politicians कैसे इस war को अपने फाइदे के लिए exploit करते हैं और दूसरी ओर जिस country के लिए war हुआ था वहां कैसे हालात है उसको भी दिखाए गया है दूसरी positive की बात करें तो इस series का direction बहुत ही amazing है जो इस series को बहुत ही cinematic बना देता है और last में बात कर और half french है उन्होंने इस show में बहुत ही brilliant performance दिया है साथ ही और भी जो Vietnamese actors है सभी ने अपने respective roles में flawless काम किया है जो इस series को बहुत ही immersive बना देता है पर इस show में सबसे amazing काम किया है Robert Downey Jr. ने और उन्होंने इस series में एक नहीं बलके कहीं role play किया है जहां he was playing a dude disguised as another dude और मुझे ये बहुत interesting लगी इस show में captain के life में सभी important characters या फिर जो negative white characters है सभी का role Robert Downey Jr. ने play किया है और वो एकदम last episode में जाके clear होता है ऐसा क्यूं दिखाया गया है अब negatives की बात करते हैं तो ये show बहुत ही slow है और middle के episodes काफी drag करते हैं और इसका plot भी थोड़ा complex है और इसकी ending भी मुझे इ भी एकदम match your audiences के लिए है overall The Sympathizer एक gripping और thought-provoking spy drama series है जो Vietnam War को एकदम अलग तरीके से दिखाती है हाँ अगर आप एक action-packed spy thriller expect कर रहे हो तो ये show बिल्कुल मत देखना पर अगर आप एक slow-paced, story-driven, espionage thriller देखना चाते हो with strong writing and brilliant performances तो ये show आपके लिए है और मैं इसे 7.5 out of 10 की 7 episodes के साथ The Sympathizer को आप जियो सिना ओवर देख सकते हो और फ्रेंड्स अब पंचायत के season 3 की बात करते हैं तो friends I'm sure इस review से पहले ही आपने ये season बिंच कर लिया होगा और अगर आपने अभी तक ये season नहीं देखी है then don't wait for anything else and just watch it ये season भी पंचायत के पहले 2 seasons की तरह ही बहु अब नए सचिव जॉइनिंग के लिए आए है और गाउं में अभी भी विधायक की वज़े से माहौल एकदम गरम है और प्रधान जी के हर बात पर भूशन पॉलिटिक्स कर रहा है क्योंकि सामने ही फूलेरा पंचायत इलेक्शन भी है और इस बार प्रधान मंजु देवी को ये सीजन भूलता नहीं है बलके इस सीजन में दूसरे करेक्टर और भी ज्यादा सामने आते हैं और जीतु भाईया के सचिव जी का करेक्टर अट लिस्ट शुरू के कुछ एपिसोड में थोड़ा बैक्सिट में जाता है जो कि मुझे तो बहुत ही अच्छा लगा को लास्ट सीजन के बाद इस सीजन में भी बहुत ही अच्छी तरीके से दिखाया गया है और उसके करेक्टर को एक्टर फैजल मलिक ने फ्लॉलेसली निभाया है सच में फ्रेंड्स इस सीजन के थर्ड एपिसोड में एक दादी और प्रलात के बीच में जो कॉन्वर्सेश जो एकदम फ्लॉलेस हैं कहीं भी 1% भी नकली नहीं लगती और आपको 5 गंटे के लिए एकदम फूलेरा गाउं में लेकर चली जाती है और इस शो का प्रोड़क्शन भी इतना अच्छा है शो का फूलेरा गाउं मानो शो का एक जीता जागता करेक्टर है और फ्रेंड्स सीजन के विदायक जी के रोल में पंकट जा की आक्टिंग भी बहुत ही मेनेसिंग है सच में फ्रेंज इस शो का नेगटिव तो मुझे कुछ भी नहीं लगा हाँ लेकिन एक बात है सीजन के ट्रेलर में जो दिखाया जाता है पंचायत इलेक्शन्स इस सीजन का मेन प्लोट ह मैं इसे 9 out of 10 की रेटिंग दूँगा और 30-40 मिनिट के 8 एपिसोड के साथ पंचायत सीजन 3 को आप प्राइम वीडियो पर जल्दी से देख लो and that's all for this video friends I hope आपको ये दोनों सीरीज ही पसंद आएंगे and ऐसे और movies and series recommendation videos के लिए please subscribe to my channel and thank you for watching